नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Lokvichar में। देखिए, KVS वाले परीक्षा की डेट आप सभी को अब तक तो जो निर्धारित की है वो विदित ही है। तो क्योंकि लाइव चलाने के लिए समय उस हिसाब से बहुत ज़्यादा चाहिए और एक एक व्यक्ति का उत्तर मुझे देखना पड़ता है, इसलिए आपको ये जो पाठ है ये आपको रिकॉर्डेड मिलता रहेगा और आप इससे इसे देखते रहिएगा। इससे संबंधित जो प्रश्न हैं, ठीक है, यहाँ पर आने वाले प्रश्न वो तो हम अभ्यास कार्य में करेंगे ही करेंगे, और इससे संबंधित जो प्रश्न हैं वो प्रश्न आपको Lokvichar टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए प्रारंभ करते हैं। ये जो पाठ है प्रथम पाठ, पहला पाठ है, और ये रुचिरा भाग 3 का है। रुचिरा भाग 3 जो कि पाठ्य पुस्तक है अष्टम वर्ग के लिए, अर्थात आठवीं क्लास के लिए, और उसका ये पहला पाठ है जिसका नाम है सुभाषितानि। ठीक है, चलिए प्रारंभ करते हैं। कहते हैं सुभाषित शब्द सु प्लस भाषित, इन दो शब्दों के मेल से संपन्न होता है। अर्थात सुभा सुभाषित शब्द में सु है और भाषित है। सु का अर्थ है सुंदर, मधुर, तथा भाषित का अर्थ है वचन। ठीक है, तो इस प्रकार सुभाषित का अर्थ है सुंदर मधुर वचन है। प्रस्तुत पाठ में सूक्ति मंजरी, नीति शतकम, मनुस्मृति, शिशुपालवधम, पंचतंत्रम से रोचक और विचारपरक श्लोकों को संग्रहित किया गया है। अर्थात इसके अंदर कुछ श्लोक हैं और वो कहाँ कहाँ से लिए हैं ये इसमें बताया गया है। ठीक है, चलिए तो श्लोक देखते हैं हम। पहला श्लोक है गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति ते निर्गुणं प्राप्य भवन्ति दोषाः। सुस्वादुतोयाः प्रभवन्ति नद्यः समुद्रमासाद्य भवन्त्यपेया। गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति ते निर्गुणं प्राप्य भवन्ति दोषाः। सुस्वादुतोया प्रभवन्ति नद्यः समुद्रमासाद्य भवन्त्यपेयः। देखिए कहते गुणाः अर्थात गुण, गुणज्ञेषु अर्थात गुणियों में, गुणाः अर्थात गुण, भवंती होते हैं। ठीक है, बोले कि गुणियों में गुण गुण ही रहते हैं, गुणियों के अंदर जो गुण हैं वो गुण ही रहते हैं। ते मतलब वे गुण, निर्गुणम अर्थात गुणहीन व्यक्ति को, ठीक है, निर्गुणम गुणहीन व्यक्ति को प्राप्य प्राप्त करके भवंती हो जाते हैं, दोषाः मतलब दोष। वे ही गुण अगर किसी निर्गुण व्यक्ति के पास आ जाएं, निर्गुण व्यक्ति को प्राप्त हो जाएं, तो वो क्या हो जाते हैं, दोष हो जाते हैं। जैसे बोले सुस्वादु तोयाः, सु अच्छा, स्वादु स्वादिष्ट, तोयाह जल है जिसका, ठीक है, बहुब्रीहि समास में पद है ये। सु अच्छा, स्वादिष्ट मतलब स्वादु मतलब स्वादिष्ट, तोया मतलब जल है जिसका, ऐसी नद्याः ऐसी नदियां प्रभवंती अर्थात उत्पन्न होती हैं, निकलती हैं। अर्थात नदियां जब निकलती हैं और चलती हैं तो उनका जो जल होता है वो बहुत स्वादिष्ट होता है और बहुत अच्छा होता है, स्वास्थ्यवर्धक होता है। परंतु समुद्रम समुद्र को आसाद्य प्राप्त करके भवंती हो जाती हैं, अपेयाः अर्थात पीने योग्य नहीं रहती, भवंती अपेयाः अर्थात पीने योग्य नहीं रहती हैं। तो गुण गुणियों में प्राप्त करके गुण होते हैं, अगर वही गुण निर्गुण व्यक्ति के पास चले जाएं तो वो दोष के रूप में बदल जाते हैं। जिस प्रकार से नदियां स्वादिष्ट जलवाली उत्पन्न होती हैं, परंतु कालांतर में चलते चलते वे नदियां समुद्र को प्राप्त करके अपेय हो जाती हैं, अर्थात पीने योग्य नहीं रहती हैं। अगला श्लोक देखते हैं। साहित्य संगीत कला विहीना साक्षात् पशुः पुच्छ विषाणहीना तृणं न खादन्नपि जीवमानाः तद्भागधेयं परमं पशूनाम्। बहुत सुंदर श्लोक है। साहित्य अर्थात साहित्य, संगीत, नृत्य, वादन इत्यादि, कला, चित्रकला तथा विभिन्न प्रकार की कलाएं, विहीना मतलब हीन, विहीना मतलब हीन। साक्षात पशु, साक्षात मतलब साक्षात, पशु मतलब पशु है। पुच्छ पूंछ, विषाण सींग, हीना मतलब हीन। जो व्यक्ति ना साहित्य जानता है, ना संगीत जानता है, ना कोई कला जानता है, ऐसे जो विहीन है, जो साहित्य से रहित है, संगीत से रहित है तथा विभिन्न प्रकार की कलाओं से रहित है, ऐसा आदमी साक्षात पशु अर्थात साक्षात रूप से पशु है। परंतु ऐसे पशु की पुच्छ पूंछ विषाण सिंह हीना मतलब हीन है, अर्थात ऐसे पुरुष की ना तो पूंछ है और ना ही उसके सींग हैं, लेकिन फिर भी साक्षात पशु है। तृणम तिनके को, ना मतलब नहीं, खादन मतलब खाते हुए, अपि मतलब भी, जीवमाना जीता है, अर्थात तृण ना खाता हुआ भी वो जी रहा है। क्योंकि आपने देखा होगा जो पशु है वो तृण खा के जीते हैं, परंतु मनुष्य जो है वो उसके पास अगर साहित्य संगीत कला नहीं है तो वो साक्षात पशु है, और ऐसा वो पशु जो है वो तृण ना खाता हुआ भी जीवित है। तद वह भागधेयम अर्थात भाग्य की बात है। परमं पशूनाम भागधेयम पशूनाम परमम, अर्थात ये पशुओं में भी परम है, अर्थात बड़ा पशु है, जो कि जो कि पुच्छ और विषाण से हीन है, तृण खाता नहीं है लेकिन फिर भी जीता है, तो वो परम पशु है, अर्थात पशुओं में भी बड़ा भाई है। ठीक है, चलिए तीसरा श्लोक देखते हैं। लुब्धस्य नश्यति यशः पिशुनस्य मैत्री नष्टक्रियस्य कुलम अर्थपरस्य धर्मः विद्याफलं व्यसनिनः कृपणस्य सौख्यं राज्यं प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य। लुब्धस्य नश्यति यशः, लुब्धस्य अर्थात लोभी व्यक्ति, लुब्धस्य लोभी व्यक्ति का नश्यति नष्ट हो जाता है, यश अर्थात कीर्ति, लोभी व्यक्ति की कीर्ति नष्ट हो जाती है। पिशुनस्य मैत्री, पिशुनस्य अर्थात चुगलखोर या चुगली करने वाले व्यक्ति का मैत्री मित्रता नश्यति नष्ट हो जाती है। ये जो नश्यति क्रिया है ये आपको सबके साथ जोड़ के रखनी है, ठीक है।
फिर कहते हैं नष्टक्रियस्य, अर्थात नष्ट क्रिया वाले व्यक्ति का, या यूं कहो कर्तव्य से हीन व्यक्ति का कुलम नश्यति, परिवार नष्ट हो जाता है। अर्थपरस्य, जो केवल अर्थ कमाने में लगा हुआ है, ऐसे व्यक्ति का धर्माः, धर्म जो है नश्यति, नष्ट हो जाता है। विद्या फलम व्यसनिनाः, व्यसनी आदमी का, दुर्व्यसनी आदमी का या बुरी लत वालों की विद्या फलम, विद्या का फल नश्यति, नष्ट हो जाता है। कृपणस्य सौख्यम, कृपण कंजूस आदमी का सुख नष्ट हो जाता है। राज्यम नश्यति, राज्य नष्ट हो जाता है किसका? बोले नराधिपस्य, अर्थात राजा का राज्य नष्ट हो जाता है। कैसा राजा? प्रमत्त सचिवस्य, जिसका सचिव जो है बड़ा प्रमत्त है, अर्थात बड़ा आलसी प्रमादी है, ऐसे राजा के, ऐसे राजा का राज्य जो है वो नष्ट हो जाता है। ठीक है, चलिए अगला श्लोक देखते हैं। <clears throat> पीत्वा रसं तु कटुकं मधुरं समानं माधुर्यमेव जनयेत् मधुमक्षिकासौ सन्तस्तथैव समसज्जन दुर्जनानां श्रुत्वा वचः मधुरसूक्तरसं सृजन्ति। पीत्वा मतलब पीकर, रसम मतलब रस को, तू मतलब निश्चय रूप से, कटुकम मतलब कड़वा, मधुरम मतलब मधुर, समानम मतलब बराबर। अर्थात मधुर और कटुक रस को समान रूप से पीकर, माधुर्यम मधुरता को एव ही जनयेत उत्पन्न करती है या निर्माण करती है मधुमक्षिका अर्थात मक्खी, असौ मतलब यह है। मधुमक्खी जो है वो समान रूप से कड़वा तथा मधुर रस का समान रूप से पान करके माधुर्य को ही उत्पन्न करती है। संताहा मतलब संत लोग, तथैव उसी प्रकार से, सम मतलब बराबर, सज्जन मतलब सज्जनों के प्रति, दुर्जनाना मतलब दुर्जनों के प्रति। संत लोग सज्जनों और दुर्जनों के प्रति समान रूप से रहते हैं। ठीक है, संता तथैव, संता मतलब संत, तथा मतलब उसी प्रकार से, एव मतलब ही, वैसे ही सज्जन जो हैं वो सज्जनों और दुर्जनों के प्रति कैसे होते हैं? समान होते हैं। श्रुत्वा मतलब सुनकर, वचः मतलब वाणी, मधुर सूक्त रसम, मधुर मतलब मधु, सूक्त मतलब सूक्त, रस मतलब रस, तो मधुर सूक्त रस वाली वाणी को सृजंती मतलब छोड़ते हैं या निर्माण करते हैं। ठीक है, सज्जन व्यक्ति भी, संत लोग भी सज्जनों और दुर्जनों के प्रति समान मधुर सूक्त रस वाली वाणी को निर्माण करते हैं। अगला श्लोक देखते हैं। विहाय पौरुषं यो हि दैवमेव अवलंबते प्रसाद सिंहवत्तस्य मूर्ध्नि तिष्ठन्ति वायसः। विहाय मतलब छोड़कर, पौरुषम मतलब पुरुषार्थ को, यह मतलब जो व्यक्ति, ही मतलब निश्चय रूप से, दैवम मतलब भाग्य को, एव मतलब ही, अवलंबते मतलब आलंबन करते हैं, ग्रहण करते हैं। ठीक है, ग्रहण करते हैं। अवलंबते मतलब आश्रित होते हैं। प्रसाद महल, सिंह शेर, वत मतलब तरह, महल में रहने वाले शेर की तरह, तस्य उनके, मूर्धनि मूर्धा पर, तिष्ठन्ति बैठते हैं, वायसः कौवा। जिस प्रकार से जो व्यक्ति पुरुषार्थ को छोड़कर केवल भाग्य की ही दुहाई देता है या भाग्य पर आश्रित रहता है, वो व्यक्ति उसी प्रकार से है जैसे महल में रहने वाले शेर के सिर पर कौवे बैठते हैं, उसी प्रकार से ऐसे आदमी के सिर पर भी केवल विपत्तियां या यूं समझ लीजिए जो पुरुषार्थ करने वालों ने छोड़ दिया वही मिलता है। इसलिए जीवन में सतत पुरुषार्थ करते रहना चाहिए। पुष्पपत्र फलम पुष्पपत्र फलच्छाया मूलवल्कलदारुभिः धन्या महीरुहा येषां विमुखं यान्ति नार्थिनः। पुष्पम पुष्प, पत्र मतलब पत्ता, फलम मतलब फल, छाया मतलब छाया, मूल मतलब जड़, बलकल मतलब छाल, दारू मतलब लकड़ी। दारू के द्वारा अर्थात इन सब के द्वारा, ठीक है, पुष्प, पत्र, फल, छाया, मूल, छाल और लकड़ियों के द्वारा, ये शाम जिनसे, विमुखाः विमुख अर्थात परामुख, ना नहीं, यान्ति मतलब जाते हैं, अर्थिना मतलब मांगने वाले, जिनसे मांगने वाले परामुख होकर नहीं जान जाते हैं, धन्याह महीरुहाः ऐसे वृक्ष जो हैं, महीरुहा मतलब वृक्ष, धन्या मतलब धन्य हैं, ऐसे वृक्ष जो हैं वो धन्य हैं। ठीक है, अगला देखिए।
चिंतनीया हि विपदाम आदावेव प्रतिक्रिया, न कूपखननं युक्तं प्रदीप्ते वह्निना गृहे। चिंतनिया चिंतन करना चाहिए, ही मतलब निश्चय रूप से, विपदा मतलब विपत्ति को, आदा मतलब आदि, एव मतलब ही, प्रतिक्रिया मतलब प्रतिक्रिया को। अर्थात विपत्ति के आदि में ही प्रतिक्रिया का चिंतन कर लेना चाहिए कि अगर ऐसी कोई विपत्ति आएगी तो हमारी उसके प्रति क्या प्रतिक्रिया रहेगी या मेरी उसके प्रति क्या प्रतिक्रिया बनेगी, इस बात को पहले ही चिंतन कर लेना चाहिए। ना मतलब नहीं, कूप खननम कुआं का खोदना, युक्तम मतलब युक्त है, संदीप्ते जलने पर, वह्निना अग्नि के द्वारा, गृह मतलब घर में, अर्थात अग्नि के द्वारा घर जलने पर कुआं खोदना कोई बुद्धिमानी का लक्षण नहीं है। इसलिए व्यक्ति को विपद विपदाओं के प्रतिक्रिया का चिंतन करना चाहिए। चलिए अब इसमें कुछ कठिन शब्द हैं, उनको देख लेते हैं। गुणज्जेषु मतलब गुणियों में, सुस्वादु तो या स्वादिष्ट जल, प्रभवंती मतलब उत्पन्न होती हैं, समुद्रम आसाद्य समुद्र में मिलकर या पहुंचकर, भवंती अपेयाः अर्थात पीने योग्य नहीं रहती हैं, ठीक है। विषाणहीनाः सींग के बिना, खादन अपि अर्थात खादन और अपि खाते हुए भी, जीवमाना जिंदा रहता हुआ, ठीक है। पिशुनस्य अर्थात चुगलखोर, व्यसनिनाः बुरी लत वाले की, नराधिपस्य नर प्लस अधिपस्य राजा का के की। देखिए जनयेत मधुमक्षिका असौ, जनयेत जनयेत मधुमक्षिका असौ, यह मधुमक्खी पैदा करती है, निर्माण करती है। संतः तथैव, संतः तथा एव वैसे ही सज्जन, सृजंती निर्माण करते हैं, वायसाः कौवे, वलकल पेड़ की छाल, दारुभिः लकड़ियों के द्वारा, महीरुहाः अर्थात वृक्षाः, कूपखननम कुआं खोदना, वह्निना अग्नि के द्वारा, ठीक है। तो चलिए अभ्यास कर लेते हैं इसका। तो कहते हैं कि पाठे दत्तानाम पदानाम सस्वर वाचनम कुरुत। तो पाठ में जितने पद हैं तो आप ऐसा कीजिए, प्रातःकाल जब उठें तो उन पदों को प्रतिदिन जो है आपको रिवीजन करना, ठीक है। अगला दिया है, बोले श्लोकांशेषु रिक्त स्थानानि पूरयता, श्लोक के अंशों से रिक्त स्थानों की आपको पूर्ति करनी है। समुद्रमासाद्य क्या पद आएगा, तो इसमें आएगा भवंती अपेया, क्या आएगा, भवंत्यपेयाः। अगला है वचाह मधुर सूक्त रसम सृजंती, क्या आएगा, वचाह। तो वचा से पहले क्या है आप देख लीजिए, श्रुत्वा है, यहां पर श्रुत्वा आ जाएगा, ठीक है।
तदभागधेयम, यहाँ पर क्या आएगा? परमम पशूनाम। क्या आ जाएगा? परमम पशूनाम। विद्याफलम कृपणस्य सौख्यम, तो यहाँ पर आ जाएगा विद्याफलम के बाद व्यसनिनाः, व्यसनिनाः, ये आपका आ जाएगा। ठीक है, आप स्वयं की पुस्तक में लिखते रहें और पुस्तक अगर आपके पास नहीं है तो इसमें से ही आप क्वेश्चन आंसर कर लें, लेकिन प्रश्नोत्तर जरूर कीजिएगा। ठीक है, मैं यहाँ पर आपको करके दिखा रहा हूँ। प्रश्नोत्तर आपको जरूर करने हैं, क्योंकि प्रश्नोत्तरों से क्या होगा कि आपका पाठ बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। पौरुषम विहाय यह, पौरुषम विहाय अर्थात पुरुषार्थ को छोड़कर, यो यह ही दैवम एवावलंबते, या के बाद ही लगाना है और दैव, ठीक है, दैव में वाह अवलंबते, आगे दे रखा। चिंतनीया ही विपदाम आदावेव, क्या लिखना है? आदौ एव आदावेव, संधि हो गई है यहां पर, आदावेव आदौ एव प्रतिक्रिया। ठीक है, ये दूसरा हो गया। कहते हैं प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो आपको एक पद में लिखना। जैसे व्यसनिनाः किम नश्यति, जो व्यसनी व्यक्ति होता है उसका क्या नष्ट हो जाता है? तो व्यसनी व्यक्ति का जो है विद्याफलम, ठीक है, विद्याफलम, व्यसनिनाः विद्याफलम नश्यति। ठीक है, तो ये आपका एक पद के उत्तर हो गया। कस्य यशः नश्यति, यश किसका नष्ट हो जाता है? तो आपको लिखना है लुब्धस्य। क्या लिखना है? लुब्धस्य, लुब्धस्य यशः नश्यति। मधुमक्षिका किम जनयति, तो मधुमक्षिका किसको उत्पन्न करती है? तो मधुमक्षिका माधुर्यम एव जनयति। ठीक है, क्या उत्पन्न करती है? माधुर्यम, इसको आपको माधुर्य करना है। ठीक है, आगे देखिए, मधुर सूक्त रसम के सृजन्ति, तो संताः, क्या लिखना आपको? संताः, सज्जन लोग जो हैं वो मधुर सूक्त रस को निर्माण करते हैं। अर्थिनाः केभ्यः विमुखाः न यान्ति, मांगने वाले लोग जो हैं किससे विमुख होकर नहीं जाते हैं? तो हमें जो श्लोक में प्राप्त हुआ है वो है वृक्षेभ्यः। ठीक है, आपको लिखना महीरुहा लिख दीजिए, वृक्षेभ्यः लिख दीजिए। ये आपको आ, कंजूस जो है उसको कृपणा कहते हैं, और कड़वा को क्या कहते हैं? कटुक। क्या कहते हैं? कटुक। पूंछ को क्या कहते हैं? विषाण, नहीं सॉरी, पूंछ को क्या कहते हैं? पुच्छ।
पूंछ को कहते हैं पुच्छ, ठीक है। लोभी को कहते हैं लुब्ध, क्या कहते हैं? लुब्ध, ये लोभी को कहते हैं। मधुमक्खी को कहते हैं मधुमक्षिका, क्या कहते हैं? मधुमक्षिका, ये मधुमक्खी के लिए शब्द है मधुमक्षिका। और तिनका जो है, तिनका को कहते हैं तृणम, क्या कहते हैं? तृणम, ये तिनके के लिए आता है, ठीक है। तो ये आपके ये भी पद हो गए। अगला देखिए, इसमें आपको कर्ता कर्म छांटने हैं, ठीक है। कर्तृपदम और क्रियापदम चा चित्वा लिखत, इसमें कर्तापद और क्रियापद जो है वो आपको चुनकर जो है लिखना है। चलिए देखो, संताह यथा एक उन्होंने दिया है, संताह मधु मधुर सूक्त रसम सृजंती, कर्ता हो गया संता, सृजंती आपकी क्रिया हो गई। ऐसे आपको करना है निर्गुणम प्राप्य भवंती दोषा, ठीक है। तो दोषाह ये आपका कर्ता हो जाएगा यहाँ पर, और भवंती ये आपकी यहाँ पर क्रिया हो जाएगी, ठीक है। आप यहाँ भवंती लिख दीजिए। गुणज्ञेषु गुणाः भवन्ति, यहाँ पर कर्ता और क्रिया की बात करें तो गुणाः जो है वो आपका कर्ता है और भवंती जो है वो आपकी क्रिया है। मधुमक्षिका माधुर्यम जनयेत, मधुमक्षिका माधुर्यम जनयेत, आ, कर्ता जो है वो मधुमक्षिका है और जनयेत जो है वो वहां पर आपकी क्रिया आ जाएगी। पिशुनस्य मैत्री यशाह नाशयति, ठीक है, यहाँ जो आपका कर्ता है वो आ जाएगा मैत्री, ठीक है, और क्रिया है आपकी नाशयति, ठीक है। अगला दिया है नद्याः समुद्रम आसाद्य अपेयाः भवन्ति, कर्ता की बात करें तो नद्या कर्ता आपका यहाँ पर रहेगा और भवंती जो आपकी है वो क्रिया रहेगी, ठीक है। चलिए पीछे आ गए हम लोग, हम्म आगे चलते हैं। अगला है कि रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। ये जो रेखांकित पद है इसको दिमाग में रखते हुए आपको प्रश्न का निर्माण करना है, ठीक है। तो गुणाः गुणज्ञेषु गुणाः भवन्ति, पहले वाले गुण के स्थान पर कोई प्रश्नवाचक शब्द लेके आइएगा तो आपका प्रश्न यहाँ पर निर्माण हो जाएगा, ठीक है। देखिए तो गुणाः गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति, तो आपको यहाँ पर क्या लिखना है कि के गुणज्ञेषु गुणाः भवन्ति, ये प्रश्नवाचक हो गया, ठीक है। नद्याः सुस्वादु तोयाः भवन्ति, ठीक है, तो इसलिए बनता है काह के काह, आपको लिखना है का काह सुस्वादु तोयाः भवन्ति नद्याः। लुब्धस्य यशः नश्यति, ठीक है, तो आपको लुब्धस्य के स्थान पे क्या लिखना है, कस्य, कस्य यशः नश्यति। फिर है मधुमक्षिका माधुर्यम एव जनति जनयति, यहां पर लिखना आपको प्रश्नवाचक में का, का माधुर्यम एव जनयति, ठीक है। इसके बाद कैसे पीछे हो जाते भाई, इसके बाद देखिए, तस्य मूर्धनि तिष्ठन्ति वायसा, मूर्धनि पर लिख दीजिए तस्य कुत्र वायसाः तिष्ठन्ति, अर्थात मूर्धनि तिष्ठन्ति। ठीक है, चलिए आगे। आ, ये सातवां अभ्यास है। बोले कि उदाहरणानुसारम पदानि पृथक कुरुत, उदाहरण के हिसाब से आपको पद अलग करने हैं। जैसे समुद्रम आसाद्य, यहाँ पर समुद्रम है और आगे आसाद्य है। ठीक है, ऐसी नीचे देखिए माधुर्यम एव, यहाँ पर आपको क्या लिखना है, माधुर्यम। ठीक है, और आगे क्या लिखना है, एव, माधुर्यम एव। अल्पम एव, आपको यहाँ लिखना है अल्पम और आगे लिखना है एव। सर्वम एव, आपको लिखना है सर्वम, आगे लिखना है एव। दैवम एव, आपको लिखना है दैवम, आगे लिखना है एव, दैवम एव। ठीक है, और देखिए महात्मनाम, आपको लिखना है महात्मनाम। ठीक है, आगे लिखना है उक्ति, क्या लिखना है, उक्ति। ठीक है, ऐसे ही विपदाम, यहां पर आपको तीन करने पड़ेंगे और बना दो से ही काम चला लीजिए, दो ही इन्होंने दिए हैं, विपदाम और आगे करना है आदावेव, ऐसे आदोवेव होना चाहिए, आदावेव बस। ठीक है, तो ये हमारा जो है यहाँ तक अभ्यास हो गया है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो देखिएगा और जो भी तैयारी कर रहे हैं उनको उनके साथ इसको शेयर कीजिएगा। और इससे जो प्रश्नोत्तर बनेंगे वो बहुत सारे यहाँ पर हो गए और बहुत सारे आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। चलिए, तो इसको इतना ही रखते हैं। सभी को नमः संस्कृताय।